हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगी अमलतास के पत्तों के बारे में। ये देखिए अमलतास के पत्ते हैं, ये आम के पत्तों की तरह ही थोड़े आम के पत्तों के जैसे ही हैं, लेकिन क्या आम के पत्ते थोड़े हार्ड होते हैं, ये थोड़े सॉफ्ट हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ उसके लिए मैंने इसको किस किस चीज़ के लिए यूज़ करना है। तो प्लीज़ अगर आपने अभी तक मेरा वीडियो आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर लिखिए कि मैंने जो वीडियो बनाई है आपने आपको वो कैसी लगी है। तो प्लीज़ आप मैं आपको बता देती हूँ मैंने इसमें क्या क्या कैसे कैसे इसको यूज़ किया और किस चीज़ के लिए यूज़ किया है। ये देखिए मैंने अमलतास के पत्ते लिए हैं और इनको मैंने सरसों के तेल में फ्राई किया है। बहुत ज़्यादा कुरकुरे हो गए हैं एकदम और आपको इनको सिर्फ सरसों के तेल में ही फ्राई करना है, क्योंकि मैं आज जो बता रही हूँ आपको गठिया के लिए बता रही हूँ। तो आपको इनको कच्चा बिल्कुल नहीं खाना है, ये गठिया के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो जिन लोगों को गठिया के दर्द की जो प्रॉब्लम होती है, घुटनों में जनरली हाथ में प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत दर्द होता है, तो वो क्या गठिया का दर्द ऐसा होता है आपको दवाई से भी जल्दी से ठीक नहीं होता है, तो वो उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और एक एज आने के बाद तो गठिया की प्रॉब्लम बहुत लोगों को होती है और जब अगर ये प्रॉब्लम आपको है ही तो उसके लिए फिर रोज़ रोज़ दवाई खाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देसी चीज़ें इतनी अच्छी होती हैं। ये पेड़ आपकी जो हर्ब्स होती हैं, आपके जो प्लांट के जो पत्ते, आपकी इनकी फली फूल फल जो भी हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो क्या है ये आपको आराम भी करते हैं, साथ में आपको नुकसान भी नहीं देते हैं, करते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और जैसे घुटनों में दर्द हो जाता है किसी किसी को, अब चलने से नहीं, वो वैसे भी बैठे हुए आप अगर गठिया की किसी को प्रॉब्लम है तो बैठने से भी, ऐसे भी खाली भी बैठे हो तो भी आपको दर्द हो जाता है। उसके लिए क्या करना है, अमलतास के पत्तों को देखो सरसों के तेल में मैंने फ्राई किया है, थोड़े कुरकुरे हैं, तो शाम को खाना खाने के से पहले आपको दो से तीन पत्ते डेली सरसों के तेल में फ्राई करने के बाद खाने हैं। और अगर आपको थोड़ा अजीब लग रहा है इनका टेस्ट तो हल्का सा इनमें नमक भी लगा सकते हैं आप, उसके लिए भी वो भी बहुत अच्छा है। और ये बहुत सारी बीमारियों में काम आते हैं इसके पत्ते, इनके लिए बहुत ही ज़्यादा आपको जैसे जी किसी को गले की प्रॉब्लम हो रही है या किसी को कि जैसे किसी को उल्टी हो जाती है उसके लिए भी बहुत अच्छा है। इसके क्या करना है, अमलतास को जो उसके पत्ते हैं उसको जिन लोगों को जैसे प्रॉब्लम हो जाती है किसी चीज़ की, जैसे खांसी की प्रॉब्लम है, तो इसको भी उसके लिए भी बहुत ज़्यादा पेट साफ़ करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। पेट साफ़ करने के लिए क्या करना है, आपको अमलतास के दो से तीन पत्तों को नमक लगा करके ऐसे ही खाना है और इनको फ्राई नहीं करना है। अगर आपको पेट की प्रॉब्लम है, पेट साफ़ करना है, अगर आपको गठिया की प्रॉब्लम है, दर्द ठीक करना है, तो आपको सरसों के तेल में फ्राई करने हैं, हल्का सा नमक लगाना है, लगाना है तो आपको ठीक है, नहीं लगाना तो भी आप ऐसे ही खा सकते हो। लेकिन जिन लोगों को पेट साफ़ नहीं होता है उनको क्या है, सिर्फ इनको पत्ते को ऐसे ही तोड़ना है, साफ़ करना है, हल्का सा नमक मिर्च लगाना है और इसको शाम को खाना खाने से पहले ऐसे ही खाना है। तो ये बहुत ही इससे पेट एकदम साफ़ हो जाता है। तो जिन लोगों को पेट जनरली साफ़ नहीं होता है उन लोगों के लिए है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा। जिन लोगों की स्किन की प्रॉब्लम होती है उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसके पत्तों को क्या करना है, पीस करके छाछ में या मट्ठा या जैसे दही होती है उसमें पीसने के बाद आपको जहाँ पर दाद खाज खुजली होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा, जिनको गले की प्रॉब्लम होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और इसके पत्तों के लिए, गले की प्रॉब्लम वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, गठिया वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, जिन लोगों को लकवा मार जाता है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, जिनके थोड़े हाथ मुँह टेढ़ा हो जाता है या हाथ टेढ़े हो जाते हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसमें इतनी सारी क्वालिटी है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको ये ज़्यादा क्वांटिटी में लेना है, इसकी क्वांटिटी बहुत कम रखनी है, क्योंकि हर हर चीज़ की अति बहुत ज़्यादा बुरी होती है। बहुत सारी चीज़ें इसमें बहुत अच्छी हैं, अच्छी होने के बावजूद भी आपको एक इसकी एक लिमिट है लेने की, तो आपको पाँच से दस ग्राम मात्रा में ही इसका उपयोग करना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करना है। और जिन लोगों को लकवे की प्रॉब्लम होती है उनको क्या है, इसकी क्वांटिटी थोड़ी बढ़ानी है, जैसे दस से बीस ग्राम इसके पत्तों का रस ले सकते हैं, बीस ग्राम तक, और इससे ज़्यादा नहीं ले सकते हैं। और इसके दस से बीस ग्राम इसके पत्तों का रस आपको पीस करके इसका रस अगर आप निकालेंगे, छान करके पियेंगे तो लकवे के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। उसमें बहुत सारी इतनी क्वालिटी होती है आपकी, बहुत सारी गले की आपके, और आपको खांसी हो रही है उसके लिए, आपको दर्द हो रहा है उसके लिए, आपके लकवे के लिए, या बच्चों की पसलियाँ चलती हैं इस पेड़ में, तो इतनी क्वालिटी है कि आपकी इसके पेड़ की हर एक चीज़ हर एक बीमारी के लिए काम आती है। तो इसमें सोच लीजिए आप 99% आपकी जो शरीर की जो बीमारियाँ हैं इस पेड़ के से ही आपकी ख़त्म हो जाएंगी। तो लोग क्या जनरली दवाई खा लेते हैं, इन सब चीज़ों को अवॉइड करते हैं, क्योंकि क्या है ये चीज़ या तो इन लोगों को, किसी लोगों को, किसी को भी इसके बारे में पता नहीं होता है, या फिर जिन लोगों को पता होता है तो वो सोचते हैं कि आ, कुछ नहीं होगा शायद इसमें। लेकिन अगर आप इसको यूज़ करेंगे, दवाइयाँ आप जैसे अपने नियम से खाते हो, तो अगर ये चीज़ भी आप नियम से खाएंगे तो डेफिनेटली आपको आराम हो ही जाएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिए। और ये याद रखना कि जिन लोगों को गठिया का दर्द है उन लोगों को सिर्फ इसको सरसों के तेल में ही फ्राई करना है, आपको रिफाइंड में, घी में बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है। और खाना खाने से पहले खाना है और दो से तीन पत्ते खाने हैं डेली आपको, और उसके बाद आप इसको खाने के इसको खाने के बाद ही आपको खाना खाना है और डेली खाना है आपको। डेफिनेटली जो आपको गठिया की प्रॉब्लम है, गठिया का जो दर्द होता है जो बिल्कुल ठीक नहीं होता है, तो आप इसको डेली खाओगे तो धीरे धीरे आपका दर्द भी बिल्कुल बंद हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिए। और प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और शेयर इसलिए कीजिए क्योंकि जिन लोगों को नहीं पता है, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है और एक एज होने के बाद तो गठिया की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है दर्द की, तो प्लीज़ अगर आप शेयर करेंगे तो उन लोगों को बहुत आराम मिलेगा। तो प्लीज़ आप इसे शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर लिखिए। तो thank you.